नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा, सत्य की राह।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका पापमोचनी एकादशी के इस खास पावन पर्व के विशेष राशिफल के अंक में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. आज पाप मोचनी एकादशी है, विशेष महत्वपूर्ण हो जाती है सभी पापियों के लिए। हम जाने अनजाने जो भी पाप करते हैं, अनजाने में भी बहुत सारे पाप होते हैं। शास्त्रों के अनुसार झाड़ू बुहारते हैं तो बहुत सारे छोटे छोटे कीड़े मर जाते हैं, स्नान करते समय हो जाता है, जब हम खाना बनाते हैं उस दौरान बहुत सारे कीटाणु मरते हैं। तो ये जाने अनजाने में बहुत सारे पाप होते हैं। हम जानबूझ करके भी बहुत सारा पाप कर देते हैं, बाद में रियलाइज होता है। तो प्रायश्चित करने का एक मौका चैत्र माह कृष्ण पक्ष एकादशी को आज के दिन भगवान श्री हरि विष्णु ने हम सबको दिया है। अप्सरा को मेधावी नामक ऋषि ने श्राप दिया था। अप्सरा मोहित होकर ऋषि के तप को भंग की थी। मेधावी च्यवन ऋषि के पुत्र थे, श्राप दे दिया था पिशाचनी होने का। बाद में बहुत सारी अनुनय विनय करने पर च्यवन ऋषि ने, मेधावी ऋषि ने इस खास पाप मोचनी एकादशी का व्रत और भगवान श्री हरि विष्णु के पूजन अर्चन वंदन के लिए बताया। इस व्रत को करने के बाद वह अप्सरा श्राप मुक्त हुई और अपने सुंदर यौवन को प्राप्त किया। समस्त पापों से मुक्ति का एक साधन है। कर सकते होंगे तो आज व्रत कर लीजिएगा, नहीं कर सकते हैं तो कोई बात नहीं है, आप हमारा उपाय कर लीजिएगा। बच्चा बच्चा कर ले, हर कोई करे आज का एक खास उपाय जो हम राशिगत तरीके से बता रहे हैं। और हाँ, हर किसी से अनुरोध भी है कि आप इसे शेयर जरूर करिएगा। क्या होगा उससे? उससे सामने वाला भी निष्पाप होकर के अपने जीवन में सुखों को प्राप्त करेगा। बोलो भगवान श्री हरि विष्णु की जय। तो भैया आइए शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा की। चैत्र माह कृष्ण पक्ष एकादशी, पाप मोचनी एकादशी। आज चंद्रमा मकर राशि में रहेगा। नक्षत्र आज दो रहेंगे। उत्तराषाढ़ रहेगा दोपहर दो बजकर अड़तालीस मिनट तक, चौदह अड़तालीस तक। इसके बाद श्रवण नक्षत्र का उदय, योग भी दो रहेगा आज ग्यारह बज के सैंतीस मिनट सुबह तक परिघ, और उसके बाद शिव। तदनुसार दिनांक 19 मार्च दिन गुरुवार। गुरुवार को दोपहर डेढ़ से तीन बजे तक राहु काल होता है, एक तीस से तीन बजे तक। नए और शुभ काम बिल्कुल नहीं करने चाहिए, काम बिगड़ सकते हैं। और गुलिक काल का समय रहेगा सुबह नौ बजे से लेकर के दस बजकर तीस मिनट तक। गुलिक काल वो समय होता है जब जो चाहे कर सकते हैं, हर एक कार्य शुभ हो जाता है। आइए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं अब आज की भविष्यवाणी मेष से लेकर के मीन तक दिन कैसा बीतेगा और मेष से लेकर के मीन तक आज पाप मोचनी एकादशी के दिन के महत्व को कैश करने के लिए, ज्ञात अज्ञात समस्त पापों से मुक्ति के लिए क्या उपाय करें। सबसे पहले भविष्यवाणी। मेष राशि, आज शिक्षा बाधित है, पढ़ने में मन कम लगेगा। शिक्षा के क्षेत्र में कुछ विशेष तनाव की स्थिति आ सकती है। व्यापार अच्छा है, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापारिक नुकसान से बाहर निकलेंगे। प्राइवेट सेक्टर के लिए समय अनुकूल रहेगा, वाहन का सुख मिलेगा, परेशानियों का अंत होगा, मुश्किलों से बाहर निकलेंगे। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए आज वाहन का सुख भी मिल सकता है। सरकारी क्षेत्र में आज धन की प्राप्ति होगी, पैतृक संपत्ति के विवाद से मुक्ति मिलेगी, संतान का सुख मिलेगा, मांगलिक कार्य हो सकते हैं, दाम्पत्य जीवन सुखद रहेगा। वातावरण आज मैरिड लाइफ का बहुत शुभ रहेगा। आज एक नया कुछ आपके जीवन में घटित हो सकता है। आज का दिन प्रेमी प्रेमिकाओं के लिए थोड़ा सा नासूर लेकर के आएगा और आपके ईगो के कारण आपका आज लगभग लव लाइफ खत्म हो सकता है। अहंकार सबसे बड़ा दुश्मन है, थोड़ा सा बृहस्पति को समझने की कोशिश करिए। आज का दिन स्वास्थ्य के लिए थोड़ा सा नासाज रहेगा, जुकाम, बुखार और स्किन प्रॉब्लम संभव लग रहा है। प्रयोग के तौर पर आज पाप मोचनी एकादशी के दिन दूध में थोड़ा सा आटा डालकर गौ माता को खिला दीजिएगा। गौ माता ना हो तो अलग-अलग दूध और आटा, गेहूं का आटा अलग-अलग कहीं दान कर दीजिएगा। बोलो श्री हरि विष्णु भगवान की जय, बोलो सत्यनारायण भगवान की जय। क्या नहीं करना आज? आज बड़बोलापन नहीं दिखाना है। शुभ रंग हरा, भाग्य प्रतिशत बासठ। वृषभ राशि, पढ़ाई बम बम, शिक्षा में बहुत अच्छी स्थिति है आज। व्यापार प्रभावित होगा, रिस्क लेना भारी पड़ेगा। बिजनेस में आज ज्यादा एक्साइटेड न रहिएगा व्यापारिक क्षेत्र में। प्राइवेट सेक्टर अच्छा है, मुश्किलों का अंत होगा, वाहन का सुख मिलेगा। लेकिन आज सरकारी क्षेत्र में तनाव बढ़ सकता है, कोई आप पर हावी होने का प्रयास करेगा। कार्य क्षेत्र में थोड़ा सा माहौल गमगीन टाइप का रहेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, वातावरण सुखद रहेगा। पति पत्नी के बीच स्नेह उत्तरोत्तर वृद्धि को प्राप्त करेगा। आज का दिन लव लाइफ के लिए टफ सिचुएशन में जा रहा है, थोड़ा अपने आप पर भरोसा रखिएगा, ठीक होगा। स्वास्थ्य, हड्डी की दिक्कत, हार्ट की प्रॉब्लम रहेगी। पेशेंस ध्यान दें। क्या आपको करना चाहिए? पाप मोचनी एकादशी। आज का दिन चावल कच्चा और हल्दी अलग-अलग भगवान श्री हरि विष्णु को ध्यान करके और किसी जरूरतमंद को दान करिए। बोलो भगवान श्री हरि विष्णु की जय, बोलो सत्यनारायण भगवान की जय। क्या नहीं करना है? वृषभ वालों को आज दूसरों के काम में हस्तक्षेप नहीं करना है। शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत चौवन। मिथुन राशि, पाप मोचनी एकादशी। उपाय जरूर करिएगा और वीडियो जरूर शेयर करिएगा, पता नहीं किसका कल्याण हो जाएगा। मिथुन राशि, शिक्षा क्षेत्र में दिन अच्छा है, मेहनत कर लेंगे आज, सफलता मिलेगी। व्यापार प्रभावित होगा आज, रिस्क मत लीजिएगा, धोखा मिलेगा। प्राइवेट सेक्टर अच्छा है, शादी की बात हो सकती है आज, फाइनल हो जाए। थोड़ा सा काम के प्रेशर से परेशान रहेंगे। प्राइवेट सेक्टर में आज वाहन का सुख भी दिखाई देता है। अब सरकारी क्षेत्र वालों के लिए आज का दिन बॉस के साथ कुछ बहस और तूतू मैं का लग रहा है। सरकारी क्षेत्र वालों को आज बहुत सहज भाव से रहना होगा, परेशानियां आ रही हैं वो दिख रहा है। दाम्पत्य जीवन आज अच्छा रहेगा, रिश्ता मधुर रहेगा। पत्नी के साथ कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बनाइएगा, लेकिन सोच समझकर। कोरोना वायरस सावधान जरूर रहे। आज का दिन लव लाइफ के लिए टफ रहेगा, प्रेशर फील करेंगे, टेंस रहेंगे, ब्रेकअप की बात हो सकती है। स्वास्थ्य के मामले में आंख की दिक्कत और गले में खराश शिकायत हो सकती है। प्रयोग क्या करना है भगवान श्री हरि विष्णु के निमित्त? आज केले के पत्ते पर भोजन कर लीजिएगा। मान लीजिए आपके आसपास केला नहीं है, पाप मोचनी एकादशी है, उपाय क्या करें आप?
<coughs> आज किसी पढ़ने वाले बच्चे को कुछ लिखने की सामग्री, पेन, पेंसिल दे सकते हैं। बोलो श्री हरि विष्णु भगवान की जय, बोलो सत्यनारायण भगवान की जय। क्या नहीं करना है आज, किसी महिला का अनादर नहीं करना है। बादामी रंग शुभ है, सड़सठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कर्क राशि, दिन अच्छा रहेगा, रुके कार्य बन जाएंगे। आज पढ़ाई अच्छी करेंगे आप, व्यापार बेहतरीन चलेगा, निवेश का लाभ मिलेगा, दोस्तों का सानिध्य रहेगा। प्राइवेट सेक्टर बेहतरीन दिन है आज, वाहन का सुख मिलेगा, शादी की बात हो सकती है, बॉस प्रसन्न रहेंगे। सरकारी क्षेत्र के लिए कुछ मुश्किलें आ रही हैं आज। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए आज शारीरिक कष्ट मिलेगा, मन नहीं लगेगा काम करने में। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, आज आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट की बात होगी, आज रिश्ता बचा रहेगा, दाम्पत्य जीवन शुभ परिस्थिति की तरफ बढ़ रहा है। लव लाइफ टफ रहेगा आज, बातचीत तनाव की स्थिति में आ सकती है, आज मन थोड़ा सा विचलित रहेगा। कर्क राशि, दिन संभाल करके क्या उपाय करना है कर्क राशि वालों को बताएंगे हम। लव लाइफ स्थिति ऐसे, थोड़ा सा अपने आप पर भरोसा रखिएगा। प्रयोग आज का दिन, लेकिन पहले स्वास्थ्य। आंख की तकलीफ, बैक की प्रॉब्लम, हार्ट की प्रॉब्लम हो सकती है। प्रयोग के तौर पर आज भगवान श्री विष्णु का ध्यान करके केला और गुड़, ये आपके लिए स्पेशल है, राशिगत स्पेशल पाप मोचनी उपाय है ये, पापों से मुक्ति करने का उपाय आज की ही दिन में करना है। आज 19 मार्च को ही करना है, गुरुवार को ही, आज ही के दिन का है। तो केला और हल्दी अलग-अलग कहीं दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है, गुस्से में, आवेश में नियंत्रण नहीं लेना है। पीला रंग शुभ है, इकसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। सिंह राशि, दिन अच्छा रहेगा, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे आज, एग्जाम का रिजल्ट पॉजिटिव आएगा, मानसिक शांति मिलेगी। व्यापार बेहतरीन है, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार में हर प्रकार के तनाव से मुक्ति मिल रही है। प्राइवेट सेक्टर के लिए अनुकूलता रहेगी, प्राइवेट सेक्टर में दिन बेहतर रहेगा आज। नौकरी में प्रमोशन रहेगा, एक दूसरे का सानिध्य पसंद करेंगे। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए हर लिहाज से शुभता मिलेगी। सरकारी क्षेत्र में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। सरकारी क्षेत्र में कुछ बड़ी उपलब्धि मिल सकती है। लव लाइफ बताएंगे। दाम्पत्य जीवन, दाम्पत्य जीवन सिंह राशि के लिए आज 19 मार्च को परिस्थितियों को पक्ष में पाएंगे, तनाव कम होगा, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। आज का दिन लव लाइफ बेहतर रहेगा, हर प्रकार से शुभता रहेगी। रिश्ते की बात हो सकती है आज, झगड़े से बाहर निकलेंगे, दिन बेहतरीन बीतेगा।
सरदर्द, बैक प्रॉब्लम और हार्ट की दिक्कत आज स्वास्थ्य के मामले में तीन क्षेत्र आपको हिलाएंगे। प्रयोग क्या करना चाहिए आपको आज के दिन को बेहतर करने के लिए? तीन जोड़ा जनेऊ किसी मंदिर में ब्राह्मण को दे दीजिएगा कुछ दक्षिणा के साथ। यह है आज का आपका पाप मोचनी एकादशी महा उपाय। बोलो श्री सत्यनारायण भगवान श्री हरि विष्णु की जय। जय जय प्रभु। क्या नहीं करना है सिंह राशि वालों को आज? बड़बोलापन नहीं दिखाना और किसी के काम में इंटरफियर नहीं करना है। ग्रे कलर शुभ है, साठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कन्या राशि, थोड़ा सा आज मायूस से रहेंगे, परेशानी रहेगी, तनावग्रस्त रहेंगे, क्या करें क्या ना करें, पढ़ाई नहीं हो पाएगी। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में दिक्कत नहीं आएगी, व्यापारिक मुश्किल से बाहर आएंगे, बिजनेस में कुछ बड़ी ऊंचाई छू सकते हैं आप। प्राइवेट सेक्टर के लिए मुश्किल आ रही है आज, प्राइवेट सेक्टर में कुछ तनाव की स्थिति आएगी। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए सोच समझ करके निर्णय लेना होगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी आज, नौकरी में प्रमोशन के चांसेस हैं, वर्कलोड बढ़ सकता है लेकिन मन प्रसन्न रहेगा। दाम्पत्य जीवन आपका अच्छा रहेगा, रिश्ता मधुर रहेगा, पत्नी के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करेंगे। आज झगड़े लड़ाई से बाहर निकलेंगे। स्वास्थ्य के मामले में आज परेशानी हो सकती है, आंख और बैक की प्रॉब्लम रहेगी। लव लाइफ अच्छा रहेगा, लव लाइफ में स्मूथनेस रहेगा। आज रिश्ता प्रगाढ़ता की तरफ बढ़ेगा। स्वास्थ्य दवाओं पर खर्च खत्म होगा। उपाय क्या करना चाहिए आज? विशेष पाप मोचनी एकादशी है। कन्या राशि वालों को आज का दिन गुड़ और रोटी में थोड़ी सी हल्दी लगाइए और किसी भी गौ माता को ना मिले तो किसी भी जानवर को ना मिले तो अलग-अलग किसी जरूरतमंद को दे दीजिएगा। आज विकल्प इसलिए मैं दे रहा हूं जिससे देश विदेश में रहने वाला हर कोई जरूर करे उपाय। स्पेशल है मित्रों, आज जरूर करिएगा, बार-बार अनुरोध कर रहे हैं और दबाकर इसको शेयर करिएगा। आज किसी के भी जीवन से पाप हट जाए तो क्या पूछना है। क्या नहीं करना है आज? आज अपना वाहन किसी को नहीं देना है। बसंती रंग शुभ है, पचपन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। तुला राशि, दिन अच्छा है, पढ़ाई कर लेंगे आज। व्यापार में आज प्रमोशन होगा, पार्टनरशिप टिक जाएगी। प्राइवेट सेक्टर के लिए अनुकूलता रहेगी, वाहन का सुख मिलेगा। सरकारी क्षेत्र में कुछ तनाव की स्थिति आ रही है, धन के लेन देन में आज सावधानी बरतने की आवश्यकता है। आज दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, रिश्ता मधुर रहेगा, कहीं मकान में चेंजेस कुछ हो सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में बेहतरीन दिन रहेगा आज, ऑपरेशन सक्सेसफुल रहेगा। आज लव लाइफ प्रभावित हो रहा है, सेपरेशन की स्थिति अचानक से क्रिएट होगी रात आने से पहले। उपाय क्या करना चाहिए आज आपको? विशेष गौ माता को कुछ गुड़ आदि जैसा मीठा दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? दूसरों के बातों में मत आइएगा। गाय ना मिलने पर किसी <coughs> जरूरतमंद को आप गुड़ दान कर दीजिएगा। स्लेटी रंग शुभ है, बावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृश्चिक राशि, पढ़ाई आज नहीं हो पाएगी। व्यक्तिगत मसले आपको परेशान करेंगे। आज लव अफेयर ब्रेकअप परेशान करेगा। व्यापार बेहतरीन है, बिजनेस में दिक्कत नहीं आएगी आज। धन का लाभ होगा, विस्तार मिलेगा। प्राइवेट सेक्टर बेहतरीन दिन, रुका कार्य बन जाएगा, परेशानियों का अंत होगा। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए आज थोड़ा सा मुश्किल आएगा, धन का लेन देन फंसेगा आज। वाहन से चोट आदि की संभावना बनती है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। आज आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट की बात कर सकते हैं। पत्नी के साथ अच्छा समय बिताएंगे। स्वास्थ्य बेहतर रहेगा। हेल्थ वाइज किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। ऑपरेशन आदि की नौबत टल जाएगी। लव लाइफ थोड़ा सा टफ रहेगा। एक दूसरे के प्रति अविश्वास आज बढ़ रहा है। वृश्चिक राशि लव लाइफ आज प्रभावित होगा। उपाय क्या करना है स्पेशल आपके लिए? आज का दिन तुलसी की तीन परिक्रमा करके और उसके नीचे घी का एक दिया जला दीजिएगा। तुलसी का पौधा ना हो तो तीन लोगों को आज भोजन भी करा सकते हैं। बोलो सत्यनारायण भगवान की जय। क्या नहीं करना है? उधार नहीं देना है। ऑरेंज कलर शुभ है, अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। धनु राशि, काम में कुछ परेशानी आ सकती है, अचानक दिक्कतें बढ़ सकती हैं, मानसिक रूप से आप परेशान रहेंगे। स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दीजिएगा। हेल्थ वाइज किसी तरह की दिक्कत आ सकती है। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय अनुकूल रहेगा। बिजनेस में कुछ प्रोग्रेस होगा आज। धन का लाभ हो रहा है, रुके धन की प्राप्ति होगी। आज का दिन प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए वाहन सुख के साथ साथ दाम्पत्य सुख की भी वृद्धि कर रहा है। मन प्रसन्न रहेगा, काम में विस्तार मिलेगा, बॉस प्रसन्न रहेंगे। सरकारी क्षेत्र में आज तनाव की स्थिति रहेगी, ट्रांसफर रुक सकता है, कोई आपके विरुद्ध षड्यंत्र या चुगली करेगा। स्वास्थ्य बेहतर होने से लव लाइफ और दाम्पत्य जीवन दोनों आज बिल्कुल गुलजार रहेगा। आज रिश्ता मधुर है, पत्नी के साथ भी, पति के साथ भी, लवर्स के साथ भी। शादी की बात कर सकते हैं अगर आप कुंवारे हैं तो। स्वास्थ्य बेहतर रहेगा। आज ऑपरेशन सक्सेसफुल होगा, बैक की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। थोड़ा सा शुगर आपका आज बढ़ा हुआ रहेगा। धनुराशि के लिए उपाय क्या करना चाहिए आज का दिन विशेष करना है जो एकादशी, पाप मोचनी एकादशी आपकी राशि धनु है। मुझे पता है कि इस दर्द की स्थिति से आप गुजर रहे होंगे, परेशान मत होइएगा। दाहिने हाथ की हथेली में जल और उसमें एक चुटकी हल्दी पाउडर डालिए और सात बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय सात बार कह के और इसको किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज, बड़े बुजुर्ग को जवाब नहीं देना है। गुलाबी रंग शुभ है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मकर राशि, 19 मार्च पाप मोचनी एकादशी, महा उपाय बस थोड़ी देर में बताएंगे। मकर वालों के लिए शिक्षा के मामले में दिन बेहतर है। आज खूब अच्छे से पढ़ेंगे, मन लगेगा पढ़ने में, कहीं पढ़ने के लिए बाहर भी जा सकते हैं। व्यापार अच्छा रहेगा, बिजनेस में धन का लाभ होगा, पार्टनरशिप थम जाएगी। आज मीडिया के क्षेत्र के लोगों के लिए कुछ परेशानी है। आज प्राइवेट सेक्टर के लिए नौकरी में परिवर्तन का समय दिखाई देता है, इंटरव्यू में आज जा सकते हैं। दिन अच्छा रहेगा, नई जगह अप्लाई के लिए भी दिन उत्तम दिखाई देता है। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए मकान का सुख मिलेगा, रुका कार्य बन जाएगा, धन की स्थिति अच्छी है। दाम्पत्य जीवन थोड़ा सा टफ रहेगा आज, रिश्ता थोड़ा सा हिलना डुलना सा रहेगा, परेशान रहेंगे, दाम्पत्य जीवन अच्छा नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में दिन अच्छा रहेगा, लेकिन लव लाइफ प्रभावित होगा, एक दूसरे के प्रति अविश्वास, शक बढ़ेगा आज। मकर राशि के लिए उपाय क्या करना चाहिए? स्पेशल केला, बनाना आज बंदरों को खिला दीजिएगा आसपास अगर होंगे। क्या नहीं करना है आज, ज़्यादा किसी दूसरे पर हंसना नहीं है। पीला रंग शुभ है, तिरपन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कुंभ राशि, पढ़ाई अच्छी करेंगे आज, खूब मन लगेगा, शिक्षा में आज रिजल्ट पॉजिटिव आएगा। व्यापार प्रभावित हो रहा है, बिजनेस में धन फंस सकता है, एक दूसरे के प्रति अविश्वास रहेगा, पार्टनरशिप टूटेगा। प्राइवेट सेक्टर अच्छा रहेगा, नुकसान से बाहर निकलेंगे, प्राइवेट सेक्टर में कुछ बड़ी उपलब्धि मिलेगी। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए मुश्किलें आ रही हैं, सरकारी क्षेत्र में दिन बिल्कुल ठीक नहीं है, सरकारी क्षेत्र में कुछ स्थिति गड़बड़ रहेगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, बहुत अच्छा महसूस करेंगे, दाम्पत्य जीवन में किसी तरह की दिक्कत नहीं रहेगी। लव लाइफ प्रभावित होगा आज, सेपरेशन की स्थिति आ सकती है, थोड़ा सा अपने आप पे अंकुश रखिएगा। स्वास्थ्य के मामले में कुंभ राशि वालों के लिए दिन बहुत अच्छा है, बहुत स्वस्थ महसूस करेंगे, हर प्रकार की परेशानी का अंत होगा। लव लाइफ आपके लिए बिल्कुल ठीक है। बाद में उपाय क्या करना चाहिए कुंभ राशि वालों को आज? बेहतरीन सा उपाय देखिएगा।
सादे कागज पर हल्दी से ओम नमो भगवते वासुदेवाय तुलसी की लकड़ी से लिखिएगा। हल्दी को गीला करने के लिए गंगा जल का इस्तेमाल, गुलाब जल का इस्तेमाल या सामान्य जल का इस्तेमाल करिए। और उस कागज पे हल्दी से जब ओम नमो भगवते वासुदेवाय लिख लें तो इसे मोड़ करके कहीं पर भी शिवालय में जाएं और शिव को अर्पित कर दीजिएगा। बोलो सत्यनारायण भगवान की, बोलो भोलेनाथ की जय। जय हो, जय हो मेरे प्रभु। क्या नहीं करना है आज? बड़ों से नहीं उलझना है। नीला रंग शुभ है, साठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मीन राशि, रुके कार्य बन जाएंगे, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, शिक्षा में आई बाधा दूर होगी, शिक्षा क्षेत्र में कुछ ऊंचाई छुएंगे आप। व्यापार बेहतरीन चलेगा, बिजनेस में समस्याओं का अंत होगा, रिश्ता मधुर रहेगा, लोन सैंक्शन हो जाएगा। प्राइवेट सेक्टर के लिए अनुकूलता रहेगी, मुश्किलों का हल होगा, हर प्रकार की शुभता मिलेगी। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए मुश्किल आएगी, आज काम का बोझा ज़्यादा रहेगा, मन कम लगेगा, कुछ डांटे जा सकते हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, आज रिश्ता बहुत मधुर रहेगा, क्वालिटी टाइम स्पेंड हो रहा है, पति पत्नी एक दूसरे के प्रति विश्वास बढ़ा रहे हैं। लव लाइफ थोड़ा सा टफ रहेगा, मुश्किलें आ सकती हैं, परेशान होंगे, ध्यान दीजिएगा। स्वास्थ्य आज अच्छा रहेगा, बहुत मजबूती के साथ अच्छा महसूस करेंगे, कोरोना की खौफ से बाहर निकलेंगे। उपाय क्या करना चाहिए आज का दिन बेहतर करने के लिए? पाप मोचनी एकादशी का दिन महा उपाय, तीन रोटी हल्दी लगाकर किसी जरूरतमंद को खिलाइएगा। क्या नहीं करना है? बड़बोलापन नहीं दिखाना है। लाल रंग शुभ है, चौसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ रहेगा। तो भैया ये तो रहा राशियों का हाल और पाप मोचनी एकादशी महा उपाय। जरूर शेयर करिएगा इस वीडियो को, जितना शेयर करेंगे उतना ही लोगों के जीवन में शुभता का आगमन होगा और यह आपके लिए बहुत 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 बड़ा पुण्य होगा। मुझे क्या मिलेगा? मेरा परिवार बढ़ेगा, आप लोगों की संख्या बढ़ेगी, हम लोग बहुत लंबी फैमिली बनेंगे। चलिए बात बात कर लेते हैं भाग्याक्षर की। मेष भ अक्षर, वृषभ छोटा उ, मिथुन य अक्षर, कर्क पा, सिंह ल अक्षर, कन्या छोटा अ, तुला ध अक्षर, वृश्चिक द, धनु ह अक्षर, मकर ता, कुंभ च अक्षर और मीन रा। ये आपके अपने शुभ भाग्याक्षर हैं। चौबीस घंटे के लिए लिख करके अपने पास रख लीजिए और महा आनंद का सेवन करिए। आइए आगे बढ़ते जानते हैं सक्सेस की। एक कागज पर अपने पिता का नाम लाल रंग की इंक से लिख करके पूरे दिन अपने पास कागज रखिए और शाम को पूजा स्थान पर रख दीजिएगा। बस इतना सा करिए। और कोरोना वायरस के संक्रमण और प्रकोप के कारण आप लोग को पता ही है कि हमने बेंगलोर और इंदौर का मार्च का प्रोग्राम पोस्टपोन्ड कर दिया है। नई तारीखें आप लोग को जल्दी पता चल जाएंगी। और बाकी गाज़ियाबाद आप मुलाकात कर सकते हैं, मैं यहीं पर डेली आपसे मुखातिब होता रहूँगा। तो गाज़ियाबाद आप आइए और टेलीफोनिक कंसल्टेंसी के लिए भी आप दिए गए नंबर पर फीस दे करके अपने घरों में बैठे बैठे अपनी टेलीफोनिक कंसल्टेंसी से लाभ ले सकते हैं। तो आजकल तो वैसे ही हर जगह से वर्क फ्रॉम होम है, छुट्टियां चल रही हैं, ऑफिसेज बंद हैं, स्कूल बंद हैं, कॉलेजेस बंद हैं, जिम बंद है, मार्केट बंद है, मॉल्स बंद हैं। तो उस बंद का लाभ लीजिए, अपने आप को सुरक्षित रखिए और दबा करके एस्ट्रोलॉजिकल कंसल्टेंसी लीजिए। फिलहाल के लिए हमें अनुमति दीजिएगा, आपके इंतज़ार में हम गाज़ियाबाद में उपस्थित हैं। नमस्कार, have a nice day, take care, Shri Krishna, Shri Radhe.